सेना प्रमुक जनरल बिपिन रावत ने शुक्रवार को मीडिया से बात चीत करते हुए चीन पर सीधा हमला बोला उन्होंने कहा कि चीन एक ताकतवर देश है लेकिन भारत भी कोई कमजोर राश्र नहीं है उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि हिंदोस्तान किसी को भी अपने शेत्र में घुस्पैट की अनुमती नहीं देगा सेना प्रमुख ने कहा कि अब समय आ गया है कि भारत अपना ध्यान उत्री सीमा पर किंद्रित करे उन्होंने कहा कि चीन हम पर दबाव डाल रहा है और हम इसका बाखुबी जवाब भी दे रहे हैं हम अपने शेत्र को अतंकित करने की अनुमती नहीं देंगे हमारे सैनिक टैनात हैं और अगर जरूरत पड़ती है तो हमारी सेना तयार है जनरल रावत ने कहा कि चीन की हट धर्मिता से निप्टने में हम पूरी तरह सक्षम हैं उन्होंने कहा कि शेत्र में अपना प्रभाव बढ़ाने के अक्रामत चीन के प्रयासों के बावजूद भारत अपने पडोसियों को चीन के पाले में नहीं जाने दे सकता डोकलाम पर बात करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि सेना वहाँ पर हर स्थिती के लिए तयार रहती है आतकवाद के मुद्दे पर सेना प्रमुख ने कहा कि तमाम कुश्वों के बावजूद जमू और काश्मीर में आतंकवादी घटनाओं में कमी नहीं आई है और ना ही आतंकवादियों की संख्या घटी है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान लगातार आतंकवादियों को भीचता ही रहेगा इसलिए हमने निर्धारित किया है कि पाकिस्तानी सेना की उन पोस्ट को बरबाद किया जाए जहां से आतंकवादियों को मदद मिल रही है इसके दोड़ अषर कर जो कि लिए बड़ लोगजे हैं, अरले से कि अधर। लिए जारी है कि अधर। ता स्विर्ड से अधर। ठास्ट था झाल दाफ। अधर बान ड्सके अधर, मेक कि अधर।ियर अधर। there are also tasks which are unlisted which i have always referred to as operating beyond the mandate it is basically ensuring that the soldier remains आपर विणिवाद इंपर कर्यों है मिजने मिजने पर्ण। उपार की या मिजने इसम मुझ अक् justamente बपर्स दूपर्ण। जईक कंपरण। एंपूर्मिंट, प्रच्ट, आपक्राइब केङ्पवक हैं वहार। एल्हेजिप्ट्ट एल्हें हैं वहार। तरिए पूलेखिए अश्साइ अच्र में जाड़ने जारेपएथिश्ट देटारि हैं धुड़ीखिश्ट वहार। थालिए उन्हें तों करदन का झाल नच्ड ओंध आर्साइश में किसंट लिन्मख न---- अई एक स êtesन्हें कि अ कू raगए लाग्य सु सित्न विवर्दिब प्रशेब में विस रपरे नच्ड div走吧 अगर भुन अपर्म अच्छी को टें Japanese evangelism compared कि अग्यों रबरुण right झारप मुष 측ैशे है तो ने प्रूम होसा पे watershed हंग हो थे वार प्रस सब्सक्तार एम a जे ए्या बार Metin leaders명 को टो प्रաշब has been put on Pakistan, let us see, let us see, it's a step by step process, it'll be too premature for us to start saying that, you know, everything is now going to be in our favour and that the U.S. will do our job, what we are expected to do, will be Pakistan, we will have to do our own job. So, as far as that is concerned, I think I will, we'll have to look at that. When we look at an assertive China, well, China is emerging as a powerful country and एड़ जो आजसे पार एंड़ ग्लोबल पार बट सर्टली तर रिबहर्ज दे डीजनल पार इंडरीजन उस कर रहे हैं हमारे कुछ जो भी पीजिए हैं वो उनके खिलाब असफल होगे अभी हुए एक लेड कोर बुलिट लेके आ रहे हैं एक 47 राइफल में एक लेड कोर बुलिट है स्टील कोर बुलिट यह जो स्टील कोर बुलिट है हमारी जो पुरानी जो बुलिट प्रूफ जैकेट थी उसको पेनिट्रेट कर रहे हैं तो हमारे पास इसके बावजूद हमारे प्रूफ के तो हमें क्या किया कि नया जियेस के वार निकालना पड़ा इस बुलेट फूज कि रे ल, तो ये जिक के लिए अब टेस्टिंग कर लिंगें। कुछ bullet troop jacket हमारे पास आ गई है जहां पर हमारे पास emergencies थी वो हमने अपने army commanders को बोला है कि आप bullet troop jacket अपनी power में procure कर लीजिए तो northern command और eastern command के army commander ने अपने army commander special financial park के जरिये यह bullet troop jackets procure कर ली है बाकी जो है 1,86,000 जो bullet troop jackets और आनी है हमारे लिए इसका cycle शुरू हो चुका है इसकी testing हो गई है और procurement process शुरू हो गया है लेकिन एक साथ ही हमारे को manufacturer नहीं दे सकते तो बीज बीज परचिस परचिस जहार करके हर quarter में हमारे पास जैकेट आनी शुरू हो जाएगी और 2019 के एक तक हमारी सारी requirement मीट हो जाएगी तो यह bullet troop jacket एक लाग 86,000 की प्रक्रिया मैं कहता हूं शुरू हो गई है पठ्टा था वो वो found to be not effective तो हमने ballistic helmet भी ली है जिसमें पहला trans of the helmet है वो आ गया है और हमने इसको सबसे पहले कुछ हमने सिक्किम के लागे में दे दिया जहां हमारा confrontation और दोलम में और बाकी हमने Northern Command को दे दिये ताकि जवानों के पास ही आ जाए और बाकी procurement cycle हमारी चल रही है तो ballistic helmet इसके अलावा हमारे कुछ UN mission में भी कुछ bullet proof jacket और यह ballistic helmet फ्रायटी में बेजने पड़े तो हमारे को अपने ही इन में से कुछ हमने निकालके United Nation missions में combo और सुलान में भी बेज़ी है तो इसके साब से हमने इनको वहां बेज गया लेकिन यह प्रकिया जारी है और bullet proof jacket और bullet proof ballistic helmet जो है इसकी प्रकिया शुरू हो गई है हमने testing कर लिए सब कारवई हो चुकी है और अब procurement उसर जारी है इसके अगर पोस्ट पे अगर firing हो रही है तो वो तब हो रही है firing जहां हमें पकी खबर होती है कि वहां पर terrorist का base है और terrorist को वहां से पूरी त्यारी करके वहां से infiltration के लिए त्यारी की जाती है यह बंकर सिविलेंस के लिए बन रहे हैं भारतिय सेना का नजरिया यह सुनिश्यत करन झाल